हेलो, नमस्कार दोस्तों, फटाफट से जानेंगे देश के सभी राज्यों का अगले आने वाले 24 से 48 घंटों का मौसम काल कैसा रहेगा, यानी कि कहां पर बारिश होगी और कहां पर आंधी तूफान आने की मौसम विभाग ने भयंकर बारिश चेतावनी जारी की है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जानेंगे उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम, आंध्र प्रदेश, गोवा, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, छत्तीसगढ़, सिक्किम, मेघालय और उड़ीसा, इन सभी राज्यों का मौसम काल कैसा रहने वाला है, एक एक करके सभी राज्यों का मौसम काल मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और जो लाल वाला बटन है इसको दबाकर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जो पास वाला बेल आइकन इसको भी जरूर से दबा दीजिएगा। और यहाँ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप अपने राज्य, जिले, क्षेत्र या अपने गाँव का नाम जहाँ पर आप रहते हैं कमेंट करके सही सही से जरूर बता दीजिएगा, ताकि अगला आने वाले वीडियो में जो है हम आपको आपके क्षेत्र से संबंधित मौसम की सही जानकारी, सटीक जानकारी आपको उपलब्ध करा सकें। तो दोस्तों फटाफट से जानते हैं अगला आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों का मौसम काल कैसा रहने वाला है। तो मौसम विभाग ने बताया है कि अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर हल्की से मध्यम बारिश के साथ बारिश या बहुत भारी बारिश हो सकती है। वहीं एक या दो स्थानों पर भी अत्यधिक भारी बारिश होने की संभावनाएं मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है, जबकि अंडमान सागर के ऊपर 60 से 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा चलने के साथ ही समुद्र की स्थिति खराब से बहुत ही खराब रहने वाली है। पश्चिमी हिमालय पर हल्की से मध्यम बारिश और हिमपात होने की भी संभावनाएं जताई गई है, जबकि केरल और दक्षिणी कर्नाटक में हल्की से मध्यम बारिश और गरज चमक के साथ ही छींटे पड़ने की पूरी पूरी संभावना है। वहीं तमिलनाडु में भी हल्की बारिश होने की संभावना है और तेलंगाना सहित आंध्र प्रदेश के साथ साथ हिमाचल प्रदेश और पूर्वी असम में भी हल्की बारिश होने की पूरी पूरी संभावना मौसम विभाग के द्वारा जता दी गई है। वहीं बात करें देश भर का मौसमी सिस्टम कैसा बन रहा है, तो मौसम विभाग के अनुसार दक्षिण पश्चिमी बंगाल की खाड़ी और उससे सटे दक्षिणी अंडमान सागर पर गहरे कम दबाव के क्षेत्र के अंडमान सागर और निकोबार द्वीप समूह के साथ साथ उत्तर की ओर आगे बढ़ने की संभावना है। वहीं कल सुबह तक यह एक डिप्रेशन में और परसों तक जो है एक चक्रवात में तेज होने की भी संभावना है। इसके बाद यह उत्तर पूर्व दिशा में बांग्लादेश और उत्तरी म्यांमार तट की ओर आगे बढ़ेगा। उत्तरी अफगानिस्तान पर पश्चिमी हिमालय और पश्चिमी विक्षोभ एक साथ एक अन्य पश्चिमी विक्षोभ लद्दाख और आसपास के क्षेत्रों पर बना हुआ है। वहीं विदर्भ और आसपास के इलाकों में निचले स्तरों पर भी एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र देखा जा सकता है, जबकि एक ट्रफ रेखा विदर्भ के ऊपर सर्कुलेशन से दक्षिण तमिलनाडु तक फैली हुई है। इसके अलावा दोस्तों बात कर ली जाए कि बीते 24 घंटों के दौरान जो है संपूर्ण भारत का मौसम कैसा रहा, यानी कि कहां पर बारिश हुई और कहां पर आंधी तूफान आया, तो मौसम विभाग ने बताया है कि पिछले 24 घंटों के दौरान अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में हल्की से मध्यम बारिश हुई है और कुछ स्थानों पर भारी बारिश भी दर्ज की गई है। वहीं गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद और जम्मू कश्मीर सहित इसके आसपास के हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश और हिमपात हुआ है। केरल और आंतरिक कर्नाटक के भी अलग अलग हिस्सों में हल्की बारिश दर्ज की गई, जबकि पश्चिमी राजस्थान, हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों और जम्मू क्षेत्र में भीषण गर्मी की स्थिति देखी गई है और सौराष्ट्र और कच्छ सहित विदर्भ, गुजरात के कुछ हिस्सों और पश्चिमी मध्य प्रदेश में लू की स्थिति बनी रही है बीते 24 घंटों के दौरान। तो दोस्तों यह था संपूर्ण भारत का अगले आने वाले 24 से 48 घंटों का मौसम का पूर्वानुमान। अभी आपके क्षेत्र का मौसम कैसा है और आप किस क्षेत्र से हैं वो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा, ताकि अगला आने वाले वीडियो में जो है हम आपको आपके क्षेत्र से संबंधित मौसम की सही जानकारी, सटीक जानकारी आपको उपलब्ध करा सकें। और अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो जरूर से कर दें।
और इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।